चलिए दोस्तों बात करते हैं siemens company के बारे में। देखिए स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को जैसे भी आज हलचल देखने को मिली है, पॉजिटिव रुझान देखने को मिला है, बट कहीं ना कहीं अब नजरें कल के लिए होने वाली हैं, क्योंकि एक बड़ी खबर आ चुकी है और उस बड़ी खबर का हमें पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिलना चाहिए। देखिए हो सकता है कि नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिले, बट कहीं ना कहीं खबर के अंदर इतनी जान दिखाई दे रही है कि ये स्टॉक्स आपको ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आएगा या फिर ऊपर ओपन होता हुआ भी नजर आने वाला है। तो कहने का मतलब ये कि आज भी आपको तेजी का रुझान देखने को मिला है। पिछले एक महीने का जो मोमेंटम हमें दिखाई दे रहा था, लगातार ये स्टॉक्स गिरता हुआ नजर आया था और अगर देखें ऊपर का लेवल लगभग उन्नीस सौ से ऊपर के चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आए थे, कहीं ना कहीं वापस से अप ट्रेंड हमें इस कंपनी के अंदर दिखाई दे सकता है। बट अगर ओवरऑल ट्रेंड की बात करें तो पिछले छः महीने में अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आया है। नीचे लगभग बारह सौ रुपये के आसपास ये दिखाई दे रहा था, वहाँ से अच्छा खासा मोमेंटम हमें इस कंपनी के अंदर दिखाई दिया। दोस्तों निवेश करने से पहले सबसे पहले कंपनी के बारे में जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। पता चले हमने कंपनी के बारे में जाना नहीं है और अपना पैसा लगा दिया तो कहीं ना कहीं ये भी एक गलती हो जाएगी हमसे। तो अगर हम siemens की बात करें तो बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है इंजीनियरिंग सेक्टर में। और अगर देखें तो इसका मुख्यालय हम लोगों को जर्मनी में एक जगह है बर्लिन, तो वहाँ पे इसका मुख्यालय स्थित है और काफ़ी सारे देशों के अंदर जो है इसका काम फैला हुआ है। तो बिजनेस लगातार ग्रोथ कर रहा है। अब कौन-कौन सा इसका बिजनेस के सेक्टर हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं, ये जो है औद्योगिक क्षेत्र में हम लोगों को दिखाई दे रही है और एनर्जी सेक्टर के अंदर ये हम लोगों को काम करती हुई दिखाई दे रही है, हेल्थ केयर के अंदर ये हम लोगों को काम करते हुए नजर आ रही है। अब दोस्तों देखिए इसके प्रोडक्ट काफ़ी सारे हैं, तो एक एक करके सारी चीज़ों को आपको सही तरीके से एनालिसिस कर लेना चाहिए। तो मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से सेक्टर के अंदर ये काम करती है, जैसे कि कम्युनिकेशन सिस्टम के अंदर ये काम करती है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कम्युनिकेशन सिस्टम के अंदर ये काम करती है, पावर जनरेशन के अंदर ये काम करती है, पावर को बनाती है, पावर जनरेशन के अंदर ये काम करती है, ऑटोमेशंस के अंदर ये काम करती है, लाइटिंग के अंदर ये काम करती है, मेडिकल टेक्नोलॉजी के अंदर ये काम करती है और ट्रांसपोर्टेशंस के अंदर ये काम करती है, ऑटोमी रेलवे व्हीकल्स के अंदर ये काम करती है, water technology, building technology, home appliance के अंदर ये काम करती है, फायर अलार्म्स, फायर अलार्म्स के अंदर ये काम करती है, आईटी सर्विसेज के अंदर ये काम करती है, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर ये काम करती है। तो बहुत ही बड़ी ये कंपनी है, एक नहीं कई देशों के अंदर इसका काम फैला हुआ है, बिजनेस बहुत स्ट्रांग है, लगातार ग्रोथ करता हुआ नजर आ रहा है। एक नज़र डाल लेते हैं लॉन्ग टर्म के चार्ट पर। तो देखिए आपको स्टॉक्स के अंदर गिरावटें जरूर देखने को मिली हैं, बट कहीं ना कहीं up and down, up and down करके वापस से स्टॉक्स हम लोगों को ऊपर की तरफ ही मूव करता हुआ नजर आ रहा है। यही कारण है दोस्तों, बिजनेस बहुत ही मजबूत है, कहीं ना कहीं हम लोगों को ऊपर के लेवल और भी जो है देखने को मिल सकते हैं। बट कहीं ना कहीं हम लोग जो खरीदारी करते वक्त गलतियां करते हैं वो यही है कि ज़्यादा क्वांटिटी हम लोग खरीद लेते हैं, जिसकी वजह से हम लोग कहीं ना कहीं किसी लेवल पर जाकर फंस जाते हैं। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी खरीदनी है और सिर्फ नीचे की तैयारी करके चलनी है। चलिए दोस्तों बात करते हैं बड़ी खबर के बारे में। तो क्या चीज़ निकल के आ रही है, देखिए बाजार बंद होने के बाद में खबर हम लोगों को मिल रही है, तो कहीं ना कहीं बड़ा एक्शन अब आपको कल के दिन देखने को मिलेगा। तो फिलहाल इंडिया के अंदर siemens company के द्वारा एक ई मोबिलिटी प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है और इस कंपनी ने एक यूके बेस्ड जो कि इलेक्ट्रिक वाहन बनाती है उसके साथ में हाथ मिलाया है, एक एमओयू पे साइन की है। तो बहुत बड़ी खबर इस समय बताई जा रही है, कहीं ना कहीं बड़ा एक्शन अब आपको इनके बिजनेस के अंदर देखने को मिलेगा। दोस्तों आप जानते हैं कि इलेक्ट्रिक वाहनों का चलन जिस तरीके से धीरे धीरे करके बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, कहीं ना कहीं इंजीनियरिंग सेक्टर से जो भी रिलेटेड कंपनियां होती हैं उनको हेल्प मिलती हुई नजर आने वाली है और जो कि ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड कंपनियां हैं उनके अंदर जो है हम लोगों को मजबूती देखने को मिलेगी। तो आप जानते हैं कि siemens का जो कारोबार है वो ट्रांसपोर्ट के अंदर भी हम लोगों को दिखाई देता है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो इस कंपनी के अंदर आपको बहुत तगड़ा मोमेंटम देखने को कल के दिन देखने को मिलना चाहिए। अब पूरी खबर क्या है, सही तरीके से एनालिसिस कर लेते हैं। तो यूके बेस्ड प्रोड्यूसर है of electric vehicles, electric vehicles के निर्माता ये कंपनी है, उसके साथ में एक एमओयू साइन किया गया है और वो भी global technology company to address a potential e mobility market in India. तो ई मोबिलिटी मार्केट के लिए जो है ये प्रोजेक्ट साइन हुआ है, एक एमओयू साइन हुआ है। तो कहने का मतलब ये कि स्टॉक्स के अंदर अब आपको कल के दिन जो है बड़ा एक्शन देखने को मिलने वाला है, क्योंकि बहुत ही बड़ी जो है खबर इस वक्त ये कही जा सकती है। सबसे पहले कैश फ्लो की स्थिति देख लेते हैं। देखिए लगातार जो है 2016 से लेकर अगर 2019 तक का देखें तो रेवेन्यू कंपनी का बढ़ता हुआ नजर आया है, ग्रोथ देखने को मिली है। हाँ, ये बात जरूर है कि 2020 के अंदर कुछ गिरावट का सामना करना पड़ा है, क्योंकि काफ़ी सारी कंपनियों के अंदर ही हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है। बट अगर देखें तो ओवरऑल मोमेंटम पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस की बात करते हैं तो 2019, दिसंबर 2019 के बाद में तेजी देखने को मिली, वापस से गिरावट देखने को मिली, उसके बाद फिर तेजी के संकेत दिखाई दिए, वापस से फिर गिरावट। तो कह सकते हैं कि up and down, up and down का सिलसिला आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे दिखाई दे रहा है। लॉन्ग टर्म में आपको ये पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि नतीजे किस तरीके के रहे हैं। अभी ये जो हाल फिलहाल में कंपनी ने अपने नतीजे डिक्लेयर किए हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के, तो दिसंबर 2019 की, दिसंबर 2020 की बात कर लेते हैं तो 2925 करोड़ रुपए के आसपास आपको नेट सेल्स ग्रोथ दिखाई दे रही है। उससे पहले देखें तो लगभग तीन हज़ार पाँच सौ छियालीस करोड़ रुपए के आसपास दिखाई दे रही थी। हाँ, पिछले क्वार्टर से गिरावट देखने को मिली है, सेल्स गिरती हुई नजर आई है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो पिछले तीन क्वार्टर से लगातार जो है अप एंड डाउन का सिलसिला हम लोगों को दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से दोस्तों टोटल इनकम के अंदर भी हम लोगों को चेंजेस देखने को मिले हैं। लगभग दो हज़ार नौ सौ तिरासी करोड़ रुपए के आसपास दिसंबर 2020 में दिखाई दिए, उससे पहले 3,609 करोड़ के आसपास दिखाई दी थी। तो पिछले क्वार्टर से गिरावट देखने को मिली है। देखिए स्टॉक्स के अंदर ट्रेड करने से पहले सारे डेटा को एनालिसिस करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। पता चले हमने पैसा लगा दिया और उसके बाद हमें पता चल रहा है कि कंपनी में तो up and down, up and down देखने को मिल रहा था और हमने उसके अंदर पैसा लगा दिया और अब हम फंस गए हैं। तो सारी चीज़ों को एनालिसिस करने के बाद ही सही तरीके से इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। दोस्तों बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो दो सौ पचानवे करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको दिखाई दे रहा था 330 करोड़ के आसपास। तो कहने का मतलब है कि यहाँ भी आपको नेट प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिल रही है। अब देखिए 2016 से लेकर अब तक किस तरीके की स्थिति हम लोगों को दिखाई दे रही है। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ ईयर ऑन ईयर बेसिस के डेटा की, तो किस तरीके का डेटा हम लोगों के सामने दिखाई दे रहा है। देखिए सेल्स की अगर बात करें तो पीछे से चलते हैं, दस हज़ार आठ सौ पैंतीस करोड़ रुपए के आसपास दिखाई दे रही थी 2016 के अंदर, फिर 11,000 करोड़ के आसपास जाती हुई दिखाई दी है 17 के अंदर, 18 के अंदर बारह हज़ार सात सौ पचानवे करोड़, उसके बाद तेरह हज़ार करोड़। हाँ, इस साल जरूर गिरावट देखने को मिली है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी आपने देखा है कि up and down up and down का सिलसिला बनता हुआ नजर आ रहा है, बट कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म में ये कंपनी हम लोगों को ज़्यादा मजबूत दिखाई दे रही है। इसी तरीके से दोस्तों बात करें अगर टोटल इनकम की, तो इस साल की निकल के आई है लगभग दस हज़ार दो सौ इकसठ करोड़ के आसपास, जो कि पिछले साल आपको दिखाई दे रही थी लगभग चौदह हज़ार करोड़ के आसपास। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें टोटल इनकम के अंदर भी गिरावट देखने को मिल रही है, बट अगर मोमेंटम यहाँ भी देखें तो यहाँ पर भी हमें लॉन्ग टर्म में पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, ऊपर की तरफ टोटल इनकम बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो अगर बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट भी गिरता हुआ नजर आया है, सात सौ उनहत्तर करोड़ के आसपास हो चुका है, जो कि पिछले साल आपको दिखाई दे रहा था लगभग ग्यारह सौ करोड़ के आसपास। तो कहने का मतलब ये कि नेट प्रॉफिट के अंदर भी हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है। उससे पहले देखें तो नौ सौ एक करोड़ के आसपास दिखाई दे रहा था, उससे पहले देखें तो ग्यारह सौ छत्तीस करोड़ के आसपास दिखाई दे रहा था, उससे पहले देखें तो दो हज़ार आठ सौ तिहत्तर करोड़ के आसपास दिखाई दे रहा था। तो एक चीज़ यहाँ पे नोट करने वाली है कि नेट प्रॉफिट के अंदर आपको up and down up and down का मूवमेंट दिखाई दे रहा है दो हज़ार सोलह से लेकर अब तक। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि शेयर होल्डिंग पैटर्न्स किस तरीके के दिखाई दे रहे हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं प्रमोटर्स की, तो पचहत्तर परसेंट की हिस्सेदारी दिखाई दे रही है, जो कि दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से लेकर अब तक कोई भी चेंजेस इनके अंदर हम लोगों को नहीं दिखाई दे रहे। तो एक पॉजिटिव पॉइंट जो है यहाँ पर निकल के आ रहा है। दूसरी बात यह है कि अगर एफ I S की हिस्सेदारी की बात करते हैं तो उनकी तरफ से किस तरीके की होल्डिंग हमें दिखाई दे रही है, तो दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में अगर बात करें तो लगभग four point three one percent के आसपास थी। उसके बाद में up and down up and down इनके अंदर भी देखा है, बट अगर अभी की बात करते हैं तो चार दशमलव दो दो परसेंट के आसपास दिखाई दे रही। तो ना तो ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है इनकी तरफ से और ना ही ज़्यादा जो है खरीदारी इनकी तरफ से करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ओवरऑल मोमेंटम कहें तो यहाँ पर भी हम लोगों को पॉजिटिव ही दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों बात करते हैं डी I S की, तो डी I S की तरफ से किस तरीके का सेंटीमेंट दिखाई दे रहा है, देखिए लगातार खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं, कहीं ना कहीं पॉजिटिव मोमेंटम हमें यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। तो लगातार मोमेंटम डी I S की तरफ से भी दिखाई दे रहा है, एफ I S की तरफ से भी दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं पब्लिक की होल्डिंग की, तो देखिए पब्लिक की होल्डिंग हम लोगों को दिखाई दे रही थी दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में लगभग दस दशमलव सात सात परसेंट के आसपास, और अगर अभी की बात करते हैं तो लगभग दस दशमलव दो दो परसेंट के आसपास दिखाई दे रही है। हाँ, ये बात जरूर है कि पिछले क्वार्टर से कुछ गिरावट हमने इस कंपनी के अंदर देखी है, बट देखें तो यहाँ पर भी हम लोगों को ओवरऑल मोमेंटम पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये कंपनी हम लोगों को लॉन्ग टर्म में ज़्यादा पैसे कमा के दे रही है। देखिए अभी फिलहाल में अप एंड डाउन चल रहा है, बट कहीं ना कहीं जिस तरह की खबर निकल के आई है तो पॉजिटिव रुझान तो आपको कंपनी के अंदर देखने को जरूर मिलना चाहिए। दोस्तों अगर आप डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के साथ में जुड़ सकते हैं। कंपनी की तरफ से एक ऑफर चल रहा है, कंपनी ओपन कर रही है फ्री में डीमेट अकाउंट, किसी भी तरह का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज आपसे नहीं ले रही है। और दूसरी बात यह है कि कंपनी लॉन्ग टर्म में किसी भी तरीके का चार्ज आपसे नहीं वसूलती है। आप चाहे एक दिन होल्ड करें चाहे हज़ार दिन होल्ड करें, आपको कोई भी चार्ज जो है कंपनी को नहीं देना है। तो अगर आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.